हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग चरकसंहिता के सिद्धि स्थान के प्रथम अध्याय कल्पनासिद्धी के बारे में पढ़ेंगे। इस चैप्टर में हम लोग vaman, virechana, निरूह, अनुवासन, नस, इनकी कल्पना कैसे की जाती है, इन पंचकर्मों का क्रम क्या है, इन पंचकर्मों में कृत, अकृत, अतिकृत के लक्षण क्या होते हैं, vaman, virechana आदि की उचित संख्या क्या होती है, बस्तियों के गुण क्या होते हैं, किन किन रोगों में कौन कौन सी बस्ती दी जाती है, इन पंचकर्मों के प्रयोग काल में क्या क्या परित्याज्य है, ठीक है, और वर्जनीय पदार्थों के बारे में देखेंगे। इन्हीं सब टॉपिक्स के बारे में जो इस चैप्टर में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है स्नेहन और स्वेदन कल्पनासिद्धी में। तो स्नेहन स्वेदन, तो पंच कोई किसी भी पंचकर्म क्रिया को करने से पहले स्नेहन और स्वेदन करना चाहिए। तो सबसे पहले स्नेहन स्वेदन में स्नेहन करना चाहिए। स्नेहन तीन से सात दिन के बीच करना चाहिए, मतलब कि कम से कम तीन दिन तक करना चाहिए और मैक्सिमम से मैक्सिमम सात दिन तक करना चाहिए। अच्छा, ऐसा क्यों कहा गया कि मैक्सिमम से मिनिमम से तीन दिन और मैक्सिमम से मैक्सिमम मैक्सिमम सात दिन क्यों कहा गया है? तो सात दिन बाद जो व्यक्ति होता है वो स्नेहन को सात्म कर लेता है, मतलब कि उससे के बाद वो स्नेह सात्म हो जाता है। अगर उसके ज़्यादा उसको स्नेहन देंगे तो वो मतलब से ज़्यादा स्नेहन देने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। इसीलिए जो मतलब कि स्नेहन है उसको कर अच्छे से सोच समझ कर जो वैद्य है वो दे, ठीक है। तो इसके लिए जो है मृदु कोष्ठ वाला जो व्यक्ति उसको कम तीन दिन का स्नेहन दे, जो मध्य कोष्ठ वाला है उसे पाँच दिन का स्नेहन दे, जो क्रूर कोष्ठ वाला है उसे सात दिन तक स्नेहन दे। सात दिन बाद फ़ायदा नहीं होता है। फिर इन क्रम को करने के बाद उसे स्वेदन दें। लाभ क्या होता है स्नेह क्यों करते हैं हम लोग? तो वायु को नष्ट करता है, शरीर को मृदु बनाता है तथा शरीर में मलों की रुकावट को दूर करता है। लेकिन ये सिर्फ सात दिन तक देना चाहिए, सात दिन से अधिक देने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। स्नेह के बाद स्नेह के बाद स्वेदन से लाभ, स्नेह पूर्वक स्वेदन का बात हो रही है। स्नेह के बाद जो स्वेदन दिया जाता है, तो स्नेह के बाद स्वेदन से स्नेह के बाद स्वेदन करने से जो सूक्ष्म मार्गों में दोष होते हैं, ठीक है, वो द्र, द्रवलीन हो जाते हैं, मतलब कि वो पिघल जाते हैं, ठीक है, वो अपने आशयों में आ जाते हैं, ठीक है। क्या है मतलब ये है कि जो सूक्ष्म मार्गों में लीन दोष द्रव होते हैं, ठीक है, जो दोष या मल शरीर के विभिन्न स्रोतों में चिपके होते हैं या शुष्क हो गए होते हैं, वे द्रव गीले हो जाते हैं, ठीक। फिर उसके बाद हैं vaman के पूर्व उत्क्लेश, मतलब कि जो व्यक्ति है उसके जो दोष हैं उसको vaman के पूर्व उत्क्लेश कैसे किया जाए, ठीक है। तो इसमें लिखा है कि vaman कर, एक, एक दिन पहले जो जिस व्यक्ति को भी करा vaman कराना हो उसको एक दिन पहले ग्राम जलीय या अनूप पशु पक्षियों के मांस या मांसरस को दूध में मिलाकर उससे फिर आ, उसको सेवन करने को दें, ठीक है। मतलब ये कि vaman करने योग्य व्यक्तियों को एक दिन पहले ग्राम या जलीय या अनूप पशु पक्षियों के मांस या मांसरस के साथ दूध का प्रयोग कफ का उत्क्लेश करता है।
ठीक है। <clears throat> विरेचन जिनका किया जाता है, जिनका विरेचन करना हो, ऐसे व्यक्तियों को जांगल पशु पक्षियों के मांस रस के साथ स्निग्ध यूज़, ठीक है, जो कफ को नहीं बढ़ाता हो, ऐसे यूज़ द्वारा मल को उत्क्लेशित करना चाहिए। तो जिनको vaman कराना उनको कफ उत्क्लेश किया जाता है, जिनको विरेचन कराना है उनका मल उत्क्लेश किया जाता है। कफ का क्या प्रभाव पड़ता है, कफ दोष या प्रकृति संशोधन पर क्या प्रभाव पड़ता है, इस बारे में हम डिस्कस करें कि जैसे कि कफ अगर अधिक है तो वो <clears throat> जो विरेचन है जो अधोभाग से बाहर निकलता है, तो उसमें क्या करना है कि वो उन औषधियों को वहाँ पे रोक देता है। इसी के लिए उसको वो अधोमार्ग जो विरेचनार्थ औषधियाँ हैं वो अधोभाग से ना निकल कर ऊर्ध्वभाग से ही निकल जाती हैं। और अगर कफ मंद और यही अगर vaman के लिए हम लोग यूज़ करेंगे और कफ ज़्यादा अधिक है तो उसका अच्छे से vaman हो जाएगा। सेम यही विरेचन में होता है कि अगर कफ अधिक है तो विरेचनार्थ औषधियाँ ऊपर से निकल जाती है, लेकिन कफ कम है तो जो विरेचनार्थ औषधियाँ हैं वो आराम से अधोभाग में पहुँचती हैं और अपना कार्य सुचारू रूप से करती हैं और विरेचन होता है। तो इसीलिए कहा गया कि कफ प्रधान व्यक्ति को बिना किसी कष्ट के ही vaman हो जाता है और जिन व्यक्तियों के शरीर में कफ मंद होता है या अल्प होता है वे सुखपूर्वक विरेचन करते हैं। फिर देखते हैं कि शुद्धि के लक्षण। तो शुद्धि प्रधान मध्यहीन, हीन शुद्धि, प्रधान शुद्धि और मध्य शुद्धि। तो जो हीन शुद्धि है उसमें vaman के वेग आते हैं आठ वेग, मध्य में छः वेग आते हैं और हीन में चार वेग आते हैं। vaman की जो मात्रा होती है वो दो प्रस्थ होती है प्रधान में, मध्य शुद्धि में डेढ़ प्रस्थ होती है और हीन शुद्धि में एक प्रस्थ होती है। जो विरेचन के वेग हैं वो प्रधान में आते हैं तीस वेग आते हैं, मध्य में बीस वेग आते हैं और हीन में दस वेग आते हैं। और जो विरेचन की मात्रा है तो vaman की मात्रा से वो दो गुनी होती है, मतलब प्रधान में चार प्रस्थ होती है, मध्य में तीन प्रस्थ होती है और हीन में दो प्रस्थ होती है। फिर देखते हैं <clears throat> कब तक करना चाहिए, मतलब कि यह vaman और विरेचन कब तक करना चाहिए, कितना, मतलब कि कैसे पता लगा दें। तो vaman जो है वो पित्तांतम तक करना चाहिए और जो विरेचन है वो कफांतम तक करना चाहिए। मतलब ये है कि vaman और vaman पित्तांतम तक करना चाहिए, मतलब कि जब वो vaman निकाल रहे हैं तो उसमें जब तक पित्त ना निकलने लगे, ठीक है। तो vaman अगर करा रहे हैं तो पहले कफ निकलता है, फिर पित्त निकलता है, फिर वात निकलता है। और वही अगर विरेचन करा रहे हैं तो पहले मल निकलता है, फिर पित्त निकलता है, फिर कफ निकलता है, फिर वात निकलता है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे तीन या चार वेग ही आए हैं विरेचन के, या दस वेग ही आए, बारह वेग ही आए और उसमें कफ निकल रहा है, तो उसको ऐसा समझना चाहिए कि जो vaman है वो उसमें शुद्ध, वो शुद्ध मतलब कि वो vaman ने अपना कार्य कर दिया है, उसमें व्यक्ति में शुद्धि के लक्षण निकल गए हैं, ठीक। और यही काम अगर vaman में पित्तांतम पित्त निकल गया है तो उसे शुद्धि के लक्षण भी मिल रहे हैं तो <clears throat> तो भी उसे शुद्धि वाला समझना। फिर उसके बाद देखते हैं कि सम्यक vaman के लक्षण, जो vaman है वो अच्छे से हो गया हो उसके लक्षण क्या है कि पहले क्रम से पहले आमाशयिक कफ आदि पित्त वायु का निस्सरण हो। पहले तो कफ निकलेगा, फिर पित्त निकलेगा, फिर वात निकलेगा, फिर उसके बाद हृदय पार्श्व मस्तक इंद्रिय के मार्ग की शुद्धि, शरीर में हल्कापन होता है। सम्यक विरेचन के लक्षण क्या होते हैं? जो जैसे कि सम्यक विरेचन हो गया तो क्या होता है, तो स्रोतों की शुद्धि हो जाती है, इंद्रियों की स्वच्छता हो जाती है, शरीर में हल्कापन हो जाता है, उत्साह, जठराग्नि की दीप्ति हो जाती है, स्वास्थ्य का अनुभव होता है और क्रम से मल, पित्त, कफ और वायु को प्रवृत्ति होती है। पहले मल निकलता है, फिर पित्त निकलता है, फिर कफ निकलता है, फिर वात की प्रवृत्ति होती है। vaman के हीन योग, जैसे कि vaman के vaman उचित मात्रा में नहीं हुआ है तो उसके क्या लक्षण होते हैं? तो उसमें स्फोट, कोट, खुजली होती है, हृदय हृदय या स्रोतों में अशुद्धियाँ हो जाती हैं, शरीर में भारीपन होता है। इसी प्रकार virechana के अयोग हो जाते हैं तो उसके क्या लक्षण होते हैं? जैसे कफ, पित्त, वायु का प्रकोप हो जाता है, अग्नि की मंदता होती है, शरीर में भारीपन होता है, प्रतिश्याय, तांद्रा vaman, वात का अनुलोमन रुक जाता है। इसी प्रकार vaman के अतियोग, जैसे कि ज़्यादा ही vaman के वेग आ गए हों तो उसके क्या लक्षण हो गए कि प्यास की अधिकता लगती है, मोह, मूर्छा होती है, वात प्रकोप हो जाता है, निद्रानाश और बल की हानि होती है। इसी प्रकार पित्त के जो अतियोग हैं, ज़्यादा मात्रा में पित्त के वेग निकले हैं तो उसके क्या लक्षण होते हैं? कफ, पित्त, रक्त का क्षय हो जाता है, शरीर में शून्यता होती है, अंगमर्द होता है, क्लम होता है, कंप होता है, निद्रानाश, बल क्षय, हिक्का, उन्माद और आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है। ये लक्षण होते हैं। फिर देखते हैं कि जो vaman और virechana हमने कर दिया उसके बाद पेय आदि संसर्जन क्रम विधि करेंगे। तो जैसे ही प्रधान, मध्य और हीन शुद्धि से जिन व्यक्तियों का शरीर शुद्ध हो गया हो, व्यक्ति पेय विलेपी कृत अकृत यूष अकृत कृत मांस रस को क्रम से तीन अन्नकाल, दो अन्नकाल और एक अन्नकाल में सेवन करें।